लगबग पांच दशक पहले ये स्थान दक्षिन भारत के तट पर स्थित एक काफी व्यस्ट शहर था जिसमें रेलवे स्टेशन पुलिस स्टेशन आदी जैसी सभी आवश्यक्ताएं थी उस दिन तक सब कुछ ठीक चल रहा था जब एक बड़े तूफान ने पूरे क्षेत्र को अपनी चपेट में ले लिया 21 दिसंबर 1964 का दिन था जुआर 20 फीट तक बढ़ गया था और तबाही और खंडहर के अलावा कुछ नहीं बचा था इस विनाशकारी घटना के बाद सरकार ने इस जगह को निर्जन घूशित कर दिया और अब मौजूदा समय में यहां गिने चुने लोग ही रहते हैं हाला कि यह एक ऐसा स्थान बना हुआ है जो समय समय पर यात्रियों और इतिहास और पौरानिक कथाओं के प्रेमियों के लिए एक महान गंतव्य साबित हुआ है यह सबसे अद्भुद जगहों में से एक है जहां आप निश्चित रूप से धनुश को डी जा सकते हैं समुद्र तट की सफेद रेत वास्तव में आपको क्या आकरशित करेगी यहां आप बीच पर साइलेट वॉक का लुद्व उठा सकते हैं और सबसे अच्छी बात यह है कि आपको किसी चीज़ की चिंता करने की भी जरूरत नहीं है मननार समुद्री राष्ट्रिय उद्यान की खाड़ी देश में स्थित कुछ समुद्री राष्ट्रिय उद्यानों में से एक है लगभग 21 वीपों से मिलकर यह प्रकृति के प्राकृतिक प्राकृतिक ब्रिश्यों जैसे नदी के मुहाने जादूई समुद्र तटों और जंगलों का अनुभव करने के लिए एक सुन्दर जगह है 3. राम सेतू, नाला सेतू के रूप में भी जाना जाता है ये स्थान हमारी संस्कृति के इतिहास का अनुभव करने के लिए सबसे अद्भुत स्थानों में से एक है जो वास्तव में हजारों साल पहले का है हाँ, ये वही है भगवान राम ने जो पुल बनाया था लंका की यात्रा करने और देवी सीता को राक्षिस राजा रावन से बचाने के लिए गहरा नीला समुद्र और सुरम्य साफ पानी पंबंध भी बस आपकी सांसे थम जाएंगी यहां जाने के लिए आपको पंबं ब्रिज को पार करना होगा यह एक ऐसी जगह है जो आपको संजोने के लिए बस इतनी सारी अविस्मरनिय यादे देगी धनुशकोडी जाने का सबसे अच्छा समय यदि आपने अपनी अगली चुट्टी के लिए धनुशकोडी पर ध्यान केंद्रित किया है तो ऐसा करने का सबसे अच्छा समय अक्टूबर से फरवरी तक सर्दियों के महीनों में होगा धनुशकोडी का इतिहास ये जानना दिल्चस्प है की इस्थान का नाम धनुश के अंत में अनुवादित है यहां वर्नित धनुश स्वयम भगवान राम का है जैसा की कीवदंतेओं का सुझाव है रावन के बाद राक्षस राजा ने देवी सीता का अपहरन कर लिया भगवान राम को अपनी प्रियसी को बचाने के लिए लंका की यात्रा करनी पड़ी और जब वह भोगोलिक सीमाओं के अंत तक पहुँचा तो वह विशाल महासागर के पार आया ऐसे में इसे पार करने के लिए पुल बनाने की जरूरत थी और इस पुल को बनाने की प्रक्रिया में भगवान राम ने इसी स्थान को उस स्थान के रूप में चिनहित किया जहां से पुल का निर्मान शुरू होगा उन्होंने अपने धनुष का उप्योग उस स्थान को चिनहित करने के लिए किया और इस प्रकार इस स्थान का नाम अस्थित्व में आया धनुष कोडी को निर्विवाद रूप से दक्षिन भारत का चिपा हुआ प्राकृतिक सौंदर्या कहा जा सकता है हाला कि इसकी भौगोलिक और जल्वायू पर इस्थितियों के कारण बहुत से लोग यहां नहीं रहते हैं फिर भी यह उन परियपकों और साहसिक प्रेमियों के लिए सबसे आकरशक स्थानों में से एक है जो धनुष कोडी की आत्रा करना जारी रखते हैं ये पंबंध वीप के दक्षिन पूर्वी सिरे पर स्थित है तमिलनाडु राज्या 1964 में रामेश्वरम चक्रवाद की चपेट में आने के बाद से यह ज्यादातर निर्जन है